एक बार फिर से idioms and phrases की इस सिक्स डे की क्लास में आपका स्वागत करता हूं और आपको अपने साथ देख करके मुझे खुशी हो रही है कि मैं आप सबकी हेल्प कर पा रहा हूं idioms and phrases को लर्न करवाने। हमारी जो Technique है लर्न करने की, जिस तरीके से मैंने लर्न किया उस Technique से मैं आपकी मदद कर पा रहा हूं, इससे मुझे बहुत ही खुशी मिल रही है। बट आप भी कमेंट में अपनी राय को जरूर शेयर किया करिए डियर। और बढ़ते हैं आज के idioms की तरफ जो हमें लर्न करने हैं। आज जो हमारी पहली इडियम है that is before long. Before पहले, लॉन्ग लंबा होने से, कोई चीज लंबा जाने से पहले, अगर कोई चीज को लंबा होने से पहले ही कर लिया जाए तो इसका क्या अर्थ निकलेगा कि उसको कम समय में कर लिया गया ना। लंबा होने से पहले, कोई चीज लंबा जाने से पहले अगर कर लिया गया, इसका क्या अर्थ निकालोगे कि कोई चीज कम समय में कर लिया गया, इसका मतलब है जल्दी कर लिया गया। और before long का मतलब इसीलिए होता है इन अ शॉर्ट टाइम, अतिशीघ्र। जैसे before long you will learn a lot of idioms, मतलब बहुत जल्दी ही आप बहुत सारे idioms सीख जाएंगे। आप सीख रहे हैं आज तीस idioms, थर्टी idioms हो जाएंगी आपकी पूरी की पूरी। तो आप सोचिए कि जहां एक भी नहीं याद हो पा रही थी, वहां हमने धीरे धीरे करके अगर थर्टी idioms लर्न कर लिया, ऐसे हम थर्टी नहीं और भी बहुत सारी लर्न कर लेंगे। और कैसे ये लर्न कर लेंगे? Before long. Before long का मतलब क्या है? अति शीघ्र, बहुत जल्दी लर्न कर लेंगे। तो before long का मतलब है इन अ शॉर्ट टाइम, अतिशीघ्र। डियर जो हमारी नेक्स्ट है as fit as a fiddle, यह बहुत ही गजब की इडियम है, ये तो आपको जरूर याद रहेगी क्योंकि ऐसा मैंने इसके लिए एक पिक्चर जनरेट करी है ना, जरूर याद रहेगी। As fit as a fiddle. Fiddle क्या होता है वो आपको यहां पे एक इमेज में दिख रहा है, इसे ही कहते हैं फिडल। और कोई फिडल के जैसा फिट है, एज फिट, उतना फिट जितना कि फिडल हो, उतना फिट जितना कि फिडल हो। इसके लिए एक इमेज दिखाऊं, ये देखो, इतना फिट जितना कि एक फिडल हो। ये दोनों जो मोहतरमा हैं बिल्कुल फिडल के जैसी फिट है ना। अब कंपेयर कर लो बिंदास, वीडियो को पॉज कर लो, कंपेयर कर लो, घूर घूर के कंपेयर कर लो, वीडियो को पॉज करके घूर घूर के कंपेयर कर लो, लेकिन ये इडियम याद रखना। फिडल ये जो दिख रहा है बीच में, ये फिडल, और ये दोनों मोहतरमा जो किनारे हैं, ये क्या है हमारे लिए? देखा जाए तो फिडल के जैसी फिट प्रतीत हो रही है कि नहीं प्रतीत हो रही है? अगर फिडल के जैसे फिट प्रतीत हो रही हैं तो इनको हम बिल्कुल क्या कह सकते हैं? बिल्कुल स्वस्थ है और तंदुरुस्त है। और अगर ये बिल्कुल स्वस्थ है, तंदुरुस्त है तो as fit as fiddle, as fit as a fiddle का मतलब भी होता है बिल्कुल स्वस्थ और तंदुरुस्त। इंग्लिश में इसी को हम लोग कहते हैं strong and healthy. Despite her age, किसी की एज बहुत ज्यादा हो जाए तो अपनी एज के बावजूद भी वो उतना फिट है जितना कि एक फिडल फिट होता है। फिडल देखो ऐसे ही होता है, जैसे मोहतरमा की बॉडी दिख रही है ना, बॉडी शेप, वैसे फिडल का शेप भी दिख रहा है। तो इस तरीके से फिट है अपनी उम्र के बावजूद भी, तो मतलब वो बिल्कुल तंदुरुस्त हैं, इस मतलब कि स्ट्रांग है वो, हेल्दी है वो। तो आई होप कि ये as fit as a fiddle idiom आपको तो हमेशा याद रहेगी। आगे बढ़ते हैं, जो नेक्स्ट इडियम है हमारी, that is at odds. At odds, odds का मतलब ये होता है विषम, ये आप सबको पता होगा, नहीं पता है तो अभी पता हो गया होगा कि ओट्स का मतलब होता है विषम। और अगर कोई क्या है, किसी के विषम है, किसी का कोई विषम है, विषम का मतलब हम लोग उल्टा कहते हैं। अगर कोई किसी के अपोजिट है, उल्टा का मतलब अपोजिट कहेंगे। अगर कोई किसी के अपोजिट है तो वो क्या होगा, उससे हमेशा असहमति दिखाएगा, उसकी हर एक मुद्दे में, हर एक बात में, हर एक कथन में हमेशा असहमति दिखाएगा, क्योंकि वो विषम है उससे, उसके अपोजिट है, तो अपोजिट है तो असहमति दिखाएगा दिखाएगा। तो एट ओट्स का मतलब होता है टू डिसएग्री। क्या होता है? To disagree in opposition to someone, यानी असहमत होना, अनबन होना। सेंटेंस में हम इसका कैसे प्रयोग कर सकते हैं? Smith and his sister are always at odds. Smith क्या, आप भी अपनी भाई, आपका भी अपने भाई बहनों में हमेशा एट ओट्स रहता है, हमेशा एट ओट्स रहता है कि नहीं रहता है? कहां पे रहता है? टीवी देखने को लेकर के कभी कभी भाई भाई में, भाई बहन में या किसी न किसी में क्या रहता है, टीवी देखने को लेकर के ये वाला हमें देखना, हमें ये वाला देखना है, इसमें हमेशा क्या चलता रहता है, ओट्स। क्रिकेट आने लगे तो और देख लो, तब तो फिर बहन को कोई सीरियल देखना होगा और आपने जो भाई है उसको क्या देखना होगा, कोई क्रिकेट देखना होगा। अब इसके चक्कर में वोट रहेगा, असहमति रहेगी रहेगी। तो एट ओट्स का मतलब है असहमत होना, to disagree in opposition to someone. Next idiom है after one's own heart. After one's own heart, after का मतलब के बाद होता है, वंस मतलब किसी के अपने दिल के बाद, किसी के अपने मन के बाद अगर कोई है।
किसी के अपने हृदय के जस्ट बाद, अपना हृदय तो सबसे करीब है अपने, और अपने हृदय के जस्ट बाद अगर कोई है तो इसका मतलब है कि वो दोनों इंसान तभी इतने नजदीक हो सकते हैं जब वो दोनों एक जैसी इंटरेस्ट रखते होंगे, एक जैसा उनका इंटरेस्ट होगा। तो अगर कोई इंसान की एक जैसे इंटरेस्ट है, मतलब उसको भी वही चीजें अच्छी लग रही है, सामने वाले को भी वही चीजें अच्छी लग रही है, तो वो दोनों बहुत ही क्लोज होंगे, बहुत क्लोज होंगे। तो वो एक दूसरे के हृदय के जस्ट बाद होंगे, मतलब हृदय पहले उसके जस्ट बाद वही होंगे, इतने क्लोज होते हैं। तो हैविंग द सेम इंटरेस्ट होता है इसका मतलब। सिमिलर टू यू, आपके जैसा अगर कोई मिल जाए तो आप उससे बहुत घनिष्ठ बन जाते हैं, तो इसीलिए उसको बोलते हैं आफ्टर वंस ऑन हार्ट। अपने हृदय के अगर बात किसी को हम मतलब कि अपने घनिष्ठ मानते हैं तो वो है क्योंकि वो मेरे जैसा बिल्कुल है। तो समान रुचि रखने वाले को बोलते हैं। My best friend is a man after my own heart. जो मेरा बेस्ट फ्रेंड होता है वो क्या होता है, हमारे ऑन हार्ट ही होता है ना, हमारे जैसे होता है, तभी तो हम उसको बेस्ट फ्रेंड मानते हैं, बनाते हैं ना। तो बेस्ट फ्रेंड हम उसी को बनाते हैं जो बिल्कुल हमारे जैसा होता है। तो माई, हमारा जो बेस्ट फ्रेंड होता है उसे हम बोल सकते हैं कि he is after one's my heart, he is after one's my heart, वो हमारे हृदय के, हृदय के हार्ट के जस्ट बाद आता है। समझ में आई होगी I hope dear. Next idiom है at daggers drawn. At daggers drawn का मतलब क्या होगा माय डियर? समझो, डैगर का मतलब होता है खंजर, नीचे लिखा है देखो, डैगर मतलब खंजर, ड्रॉन का मतलब दोनों पक्षों में समान, और ड्रॉन का मतलब खींचना, खींच लिया, ड्रा मतलब खींचना होता है ना, तो ड्रॉन मतलब खींचा। तो खंजर अगर दोनों पक्षों में समान खींचे जा रहे हैं तो इसका मतलब है एक दूसरे के वो जान लेने पर तुले हुए हैं। तो इसी को हम लोग कहते हैं जानी दुश्मन, क्योंकि जब एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं तभी खंजर निकलता है, तभी खंजर ड्रॉ किया जाएगा, खींचा जाएगा, जब एक दूसरे के जानी दुश्मन लड़ाई कर रहे होंगे। इसी को इंग्लिश में हम लोग कहते हैं और not feeling very happy, sorry it is incorrect, to have bitter enmity. क्या होता है? To have a bitter enmity, जानी दुश्मन। देखो, the neighbours were at daggers drawn arguing over the property. Property को लेकर के नेबर्स क्या होते हैं, एक दूसरे के जानी दुश्मन बन जाते हैं, एक दूसरे को मारने पर तुल जाते हैं, बिल्कुल खंजर निकाल करके चढ़ाई कर देते हैं पुराने समय के राजाओं की तरह। तो अगर खंजर को दोनों पक्षों में समान तरीके से चलाया जा रहा है, खंजर को खींचा जा रहा है, इसका मतलब है बहुत भयानक लड़ाई हो रही है और दो जानी दुश्मनों के मध्य लड़ाई हो रही है। तो डैगर्स ड्रॉन का मतलब ही होगा जानी दुश्मन, टू हैव बिटर एनिमिटी।
आई होप कि डियर आपको आज की idioms भी बहुत ही आसानी से याद हो गई होंगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care of yourself. But उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, फीस के रूप में चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर नहीं किया है तो, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, एक शेयर कर दो और एक लाइक कर दो, और अगर समझ में आया तो कमेंट करके जरूर बताओ। कोई अन्य सजेशन है, कोई अन्य एडवाइस है हमारे लिए तो जरूर आप कमेंट करके बताइए। Thank you so much my dear.